प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
आज प्रभु ने इस तरह से एक मौका और दिया, उसके लिए मैं प्रभु का शुक्रगुजार हूँ। ग्वालियर मंडली का भी कि उनको प्रभु ने ये विजन दिया कि इस तरह से जूम के द्वारा प्रभु के वचन की शिक्षा दी जाए, और उसका परिणाम यह है कि आज काफी बड़े इलाके से हिंदी भाषी लोग प्रभु का वचन खरा खरा सीखने के लिए मौका पा रहे हैं। हम लोग पिछले बहुत सारे हफ्तों से नीति वचन चौथे अध्याय के पहले और दूसरे पद के आधार पर कई चीजों का अध्ययन कर रहे थे। नीति वचन चौथे अध्याय के पहले और दो पद में हम पढ़ते हैं, हे मेरे पुत्रों, पिता की शिक्षा सुनो, समझ प्राप्त करने में मन लगाओ, मैंने तुमको उत्तम शिक्षा दी है, मेरी शिक्षा को ना छोड़ो। इसके साथ साथ मैंने एक मिनट, इसके साथ साथ मैंने इफिसियों की पत्री से और कुलुस्सियों की पत्री से दो पद आपको पढ़कर सुनाए थे, जहां ये बताया गया है कि बच्चों को क्रोधित मत करो, बच्चों को इरिटेट मत करो, बच्चों को रिस मत दिलाओ। जब माँ बाप अपने बच्चों को प्रभु के वचन की सही सही खरी खरी शिक्षा नहीं देते हैं तो उसका परिणाम यह होता है कि अनावश्यक बातों में रोका टोकी तो या टोका टोकी होती है। उसके कारण बच्चे अनावश्यक क्रोधित होते हैं और उनके मन में रिस आता है, पचास बातें होती हैं।
एक्चुअली हम सब लोग इस मामले में काफी लापरवाह हो गए हैं। काफी मीन्स बहुत ज्यादा लापरवाह हो गए हैं और मुझे इस बात का बहुत अफसोस है कि आज मसीही जगत में क्या हो रहा है। आज मसीही जगत में सारे हिंदुस्तान में हजारों ऐसे परिवार हैं जहां पर उनके बेटों या उससे अधिक बेटियों को दुनिया के लोग शिकार करके ले जा रहे हैं। मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूं, आज सारे हिंदुस्तान में हजारों मसीही परिवार के युवा लोगों को और खासकर युवतियों को इस संसार के भेड़िए शिकार करके ले जा रहे हैं। और एक बार जब शिकार हो जाता है तब उसके पीछे कितना चक्कर होता है ये हम में से ज्यादातर लोग नहीं जानते। और एक बार जब शिकार हो जाते हैं तो उसके बाद समस्या हल करना बहुत मुश्किल हो जाता है। मैं इन दिनों एक तमाम तरह के केस में हैंडल करता हूं, जिसमें से एक केस मैं आपको बताना चाहता हूं। एक मसीही भाई रात को तीन बजे जब वो बाथरूम गए तो उनको अपनी बच्ची के, के कमरे से कोई आवाज सुनाई दी। बच्ची दसवीं में पढ़ती है। बच्ची के कमरे से रात को आवाज कैसे, लाइट कैसे, ये सोच के भाई कमरा खोल के अंदर गए तो दसवीं क्लास में पढ़ने वाली उनकी बच्ची के खटिया पे एक जवान बैठा हुआ है। बच्ची सिर्फ दसवीं में पढ़ती है, जवान जो है पच्चीस से अट्ठाईस का होगा, वो बच्ची के बिस्तर पर बैठा हुआ है। उससे पूछा कि क्यों बे तू यहाँ कैसे आया, तो उसका तुरंत जवाब था कि आपकी बेटी ने बुलाया इसलिए मैं चला आया। टेंथ क्लास की बच्ची क्या जानती है जीवन के बारे में। लेकिन हिंदी में जो कहावत है, एक तो चोरी और ऊपर से सीना जोरी, उसने उस बच्ची को फंसाया। और उसके बाद जब वो पकड़ा गया तो वो कहता है कि तुम्हारी लौंडिया जो है ये उसकी गलती है कि उसने मुझे बुलाया।
घटना कुछ इस तरह की है। फेसबुक में उसने एक प्रोफाइल बनाया। फेसबुक अपने आप में बुरी चीज नहीं है। यहाँ सभी लोग जानते हैं कि मैं प्रभु की सेवा के लिए फेसबुक का कितना उपयोग करता हूँ, लेकिन उसी फेसबुक के द्वारा हमारे बच्चों का शिकार भी हो सकता है। एक लड़के ने आके दोस्ती के लिए हाथ बढ़ाया, दोस्ती कर ली। यहाँ सबसे पहली गलती यह है कि उसके माँ बाप ने, माँ तो कोई समझ नहीं रखती, बाप ने उसको कभी ये नहीं समझाया कि बेटा फेसबुक जो है दुनिया का ही एक और स्वरूप है और इस दुनिया में जब लोग तुमसे दोस्ती का हाथ बढ़ाएँगे तो सिर्फ ऐसे लोगों से दोस्ती करनी है जिनको तुम जानती हो। कोई अनजाना व्यक्ति तुमसे दोस्ती के लिए अनुरोध करता है तो पहले पापा को बताओ। नहीं किया, पापा ने इंस्ट्रक्शन नहीं दिया, दोस्ती हो गई। कुछ दिन के बाद जो है खूब दोनों के बीच में जब चैटिंग हो गई तो लड़की जब स्कूल जाने के लिए बस स्टैंड पे खड़ी थी तो वहां पर अचानक वो लड़का आ गया और उसने कहा कि मैं वहीं हूं, हाय हेलो हुई, वो चला गया। उसके चार दिन के बाद वो लड़का उसी बस स्टैंड पर आया और उसके हाथ में एक मोबाइल सरका गया। उसने कहा कि ये हमारी दोस्ती को बढ़ाएगा, माँ बाप को बताने की जरूरत नहीं है। इसके बाद इस मोबाइल से चैट होता रहा, चैट हो जो है चर्चा होती रही और उस लड़के ने एक विशेष चीज का उपयोग किया जिसको लव बॉम्बिंग बोलते हैं। लव बॉम्बिंग का मतलब है ऐसे, खासकर ऐसी बच्चियों को ढूंढ निकालो जिनको उनके माँ बाप से पर्याप्त प्रेम, पर्याप्त कम्युनिकेशन नहीं मिल रहा और उनके साथ खूब प्रेम प्रदर्शन करो जिससे कि वो तुम्हारे जाल में फंस जाए। एग्जैक्टली ऐसा ही इस बच्ची के साथ हुआ। फाइनली एक रात उस लड़के ने रात को ढाई बजे के करीब बुला के उस बच्ची को बताया, मैं तुम्हारे घर के बाहर, घर के पीछे खड़ा हूं, पीछे का दरवाजा खोल दो। तब तक लव बॉम्बी के कारण वो बच्ची टेंथ में पढ़ती है, इस लड़के के ऐसे प्रभाव में आ गई थी कि इसने दरवाजा, उसने दरवाजा खोल दिया, चुपचाप वो अंदर आ गया और लड़की के साथ चूमा चाटी आरंभ कर दिया।
आज जो बच्चे प्रभु का संदेश सुन रहे हैं, मैं तुम सब बच्चों को याद दिलाना चाहता हूँ, मेरे प्रिय बच्चों, इस तरह से एक गैर व्यक्ति बिना तुम्हारी माँ बाप के, तुम्हारे माँ बाप की जानकारी के लिए, जानकारी के बिना तुम्हारे घर के अंदर प्रवेश करे, तुमसे चूमा चाटी करे, ये प्रभु के समक्ष एक बहुत बड़ा अपराध है। कानून की नजर में भी बहुत बड़ा अपराध है। यदि वो व्यक्ति तुमसे प्रेम करता है तो सीधे सीधे तुम्हारे माँ बाप के सामने आकर उनके सामने घर में क्यों आलिंगन नहीं करता है? मेरे प्रिय बच्चों, मसीही बच्चे गैर मसीहियों के साथ दोस्ती करने के मामले में बहुत अधिक सतर्क रहें। तुम्हारा कोई क्लास फेलो हो उसके साथ तुम्हारी दोस्ती है, वो बात अलग है, लेकिन कोई अनजान शख्स तुमसे दोस्ती का हाथ बढ़ाता है तो बिना माँ बाप के एडवाइस के उनसे दोस्ती मत करना। और खासकर आजकल ये तो एक बहुत बड़ा नाटक हो चुका है, मैं पचासों के इस ब्रदरन असेंबलीज में से जानता हूँ जहाँ पर कोई व्यक्ति किसी बच्ची के हाथ में मोबाइल सरका जाता है और फिर उससे संपर्क में रहता है। माँ बाप को मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि इस मामले में सबसे बड़ी गलती माँ बाप की है। गलती यह है कि बहुत सारे माँ बाप को अपने स्वयं के कामों से फुर्सत नहीं है। बच्चों के साथ बैठकर चार वाक्य बोलने के लिए उनके पास समय नहीं है। तमाम तरह के बाप ऐसे हैं जो बच्चे या बच्ची की खूब जम के मार पिटाई कुटाई करते हैं, लेकिन कभी बच्चे को भले और बुरे का अंतर नहीं समझाया है। भैया, यदि तुम अपने बच्चे को <coughs> भले और बुरे के अंतर नहीं समझाओगे तो कौन समझाएगा उनको? और यदि तुम्हारा बच्चा, माफ करें, यदि तुम्हारा बच्चा भले और बुरे का अंतर नहीं जानता और यदि बुरे की तरफ आकर्षित हो जाता है तो इसके लिए तुम दोषी हो। शायद जो लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं वो कहेंगे कि शास्त्री अंकल, भले और बुरे के ज्ञान के वृक्ष को खाना परमेश्वर ने मना किया था, इसलिए भले और बुरे के बारे में बच्चों को नहीं बताना है। इन दोनों के बीच में कंफ्यूज ना करें।
एक वृक्ष के फल को खाना परमेश्वर ने मना किया, उसके नाम से मिलता जुलता नाम है भले और बुरे का ज्ञान। इन दोनों में कंफ्यूज ना करें। ये माँ बाप की ज़िम्मेदारी है कि वे अपने बच्चों को भले और बुरे के बीच में जो अंतर है उसको प्रेम के साथ समझाएँ। प्रभु का वचन कहता है, हे मेरे पुत्रों, पिता की शिक्षा सुनो और समझ प्राप्त करने में मन लगाओ। तो आज शाम को पहला प्रश्न, पिछले पाँच हफ़्ते मैंने परमेश्वर के वचन से एक कहानी की व्याख्या आपको सुनाई थी। उसके आधार पर मैं पूछना चाहता हूँ कि परमेश्वर के वचन की कहानियाँ जब आप बच्चों को सुनाते हैं तो महज यांत्रिक तरीके से सुनाते हैं या उसमें से जो समझ की बातें हैं वो अपने बच्चों को सिखाते हैं। आदम और हव्वा की जो चरित्र कथा है उसमें समझ की कितनी बातें हैं ये मैंने पाँच हफ़्ते में आपको समझाई और अभी भी विषय समाप्त नहीं हुआ, लेकिन आप बोर ना हो जाए इसलिए मैंने समाप्त कर दिया। प्रभु के वचन की कहानियों को, चरित्र कथाओं को और उसके अलावा उड़ाऊ पुत्र जैसी जो काल्पनिक कहानियाँ हैं, वे जब हम अपने बच्चों को सुनाते हैं तब यांत्रिक रूप से वो कहानी सुना के खत्म कर देते हैं या कहानी में जो पाठ है वो अपने बच्चों को सिखाते हैं क्या? हम में से कई लोग ऐसे नालायक हैं, ऐसे नालायक हैं कि प्रभु के वचन की कहानियों को ना केवल यांत्रिक रूप से सिखाते हैं, बल्कि कहानी में यदि नैतिक रूप से कोई संशयास्पद बात दिखाई देती है तो अपने बच्चों के सामने उल्लू के पट्टों के समान हँसते हैं। नूह जब अपने तंबू में दाखरस पीकर नग्न हो गया था, जब ये कहानी घरों में पढ़ी जाती है तो मैंने ऐसे कई माँ बाप देखे हैं जो बेवकूफों के समान हँसते हैं, जबकि इस कहानी में तो एक बहुत बड़ा पाठ छुपा हुआ है, वो पाठ कभी नहीं सुन बच्चों को बताते। लूत की जो दो पुत्रियाँ हैं, उन्होंने अपने बाप के साथ जो किया, वो जब पढ़ते हैं तो मैंने बहुत परिवारों में देखा है कि मैयों के चेहरे पे ऐसी मुस्कुराहट आती है, ऐसी मुस्कुराहट आती है अश्लील बात को सुन के कि बच्चे समझ जाते हैं कि अश्लीलता तो जीवन का ज़रूरी हिस्सा है, जबकि ज़रूरी हिस्सा नहीं है। बाप जो है उसके बारे में ऐसी टिप्पणियाँ करता है कि बच्चे गलत समझते हैं।
ये मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि प्रभु के वचन की कहानियों के पीछे जो अर्थ छुपा हुआ है, उस अर्थ को समझकर हम अपने बच्चों को समझाएँ। इवन जिन कहानियों में अश्लील बातें हैं, उनमें भी बहुत सारे अर्थ छुपे हुए हैं। आपके बच्चों के साथ आपका कम्युनिकेशन ऐसा होना चाहिए कि आप उस कहानी में जो नैतिक अर्थ है वो अपने बच्चे को बता सकें। मुझे याद है कुछ सालों पहले मैं एक चर्च में गया, उस चर्च में एक बुजुर्ग खड़ा हो गया, संदेश देने लगा कि इब्राहिम ने अपने बेटे इसहाक के लिए एक पत्नी लाने के लिए अपने दास को दूर भेज दिया। शाम के समय इसहाक ध्यान करने के लिए, प्रार्थना करने के लिए मैदान में निकला। उसके बाद डुकरे का कमेंट जरा ध्यान दीजिए, अरे ध्यान करने को काहे को निकला, वो तो उस लौंडिया के बारे में सोचने के लिए गया था। हम लोग प्रभु के वचन को इतना हल्के से लेने लगे हैं कि प्रभु के वचन की गलत व्याख्या, दुर्व्याख्या, अश्लील व्याख्या करना, वो भी पब्लिक में। मैं वहाँ बैठा हुआ था उस मंडली में एक अतिथि के रूप में। प्रभु का वचन जब साफ-साफ कहता है कि वो शाम को प्रार्थना करने और ध्यान के लिए निकला था, तो उसकी अश्लील व्याख्या कर रहे हैं। क्यों? इसलिए कि हमारा मन भ्रष्ट हो गया है। और अफसोस की बात यह है कि हम में से कई माँ-बाप मन ही मन इतने भ्रष्ट हो चुके हैं कि प्रभु के वचन की कहानियाँ, चरित्र कथाएँ जब घर में पढ़ी जाती हैं या बच्चों को सुनाते हैं तो उसके नैतिक पाठ को तो बताना दूर रहा, लेकिन उसके आधार पर चार गंदी बातें, चार, आ, अश्लील बातें, चार उपहास की बातें कर सकते हैं तो हम करते हैं। ये स्थिति बदलना जरूरी है, क्योंकि यदि प्रभु के वचन का इस तरह से गलत और इस तरह से प्रभु के वचन की गंदी व्याख्या करते हैं तो आप अपने बच्चों को और अधिक बर्बाद कर रहे हैं। ये बात मैं याद दिला दूँ। प्रभु के वचन की चरित्र कथाओं को पिछले दिनों जिस तरह से मैंने आदम और हव्वा की चरित्र कथा का व्याख्यान आप लोगों को दिया था, उस तरह से प्रभु के वचन की चरित्र कथाओं का और उड़ाव पुत्र जैसे काल्पनिक कथाओं की व्याख्या होनी चाहिए।
इसके लिए मैंने एक तरीका बताया था। तरीका यह था कि जब आप प्रभु का वचन पढ़ेंगे तो प्रभु के वचन के साथ साथ एक डायरी रखें और जो भी प्रकाश आपको मिलता जाता है उसको डायरी में नोट करते चले जाएँ। ना केवल आपकी रीडिंग के कारण यदि कोई प्रचारक प्रभु के वचन से कुछ सुना रहा है तो वो चरित्र कथाओं के बारे में आपके सामने जो प्रकाश डाल रहा है उसको नोट करते चले जाइए। कल आपको जब आप अपने बच्चे को या बच्चों को प्रभु के वचन से कहानी सुनाएँगे, चरित्र कथाएँ सुनाएँगे, तब ये पॉइंट आपकी मदद करेंगे। और इसलिए मैं पूछना चाहता हूँ कि इतनी मेहनत से मैंने आदम और हव्वा की चरित्र कथा आपको सुनाई, आप में से कितने लोगों ने डायरी में उसको नोट किया? मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि हम में से हर एक को अपने, न केवल अपने बच्चों को संडे स्कूल में भी यह सब सिखाने की जरूरत है। किसी चीज को हम सुनते हैं और नोट नहीं करते तो 24 घंटे के अंदर उसमें से अट्ठानवे प्रतिशत बातें हम भूल जाते हैं। ये मनोविज्ञान में देखा गया है, ये एक बहुत ही सॉलिड स्टैटिस्टिक्स है कि 24 घंटे के अंदर हम अट्ठावन प्रतिशत बातें भूल जाते हैं। आपने नोट किया क्या? पिछले दिनों मैंने जो कुछ कहा उसको नोट किया क्या? भाई रंजीत इन मीटिंग्स को लाइव ब्रॉडकास्ट करते हैं और लाइव में जाकर आप पुराने लेसन्स को देख सकते हैं। यदि आप अपने बच्चों को प्रभु का वचन सिखाने के मामले में गंभीर हैं तो जाकर उन पाठों को जरा देखकर उन पॉइंट्स को नोट कर लीजिए। इसलिए कि एक बार जब एक चरित्र कथा का अध्ययन हम क्रमबद्ध तरीके से कर लेते हैं तो उसके बाद प्रभु के वचन की जो अन्य चरित्र कथाएँ हैं उनको समझना थोड़ा सा और आसान हो जाता है। और जैसे जैसे हम चरित्र कथाओं का अध्ययन करते जाते हैं वैसे वैसे चरित्र कथाओं में जो पाठ है वो हमको और अधिक स्पष्टता से समझ में आने लगता है। आदम और हव्वा की जो चरित्र कथा है उससे हम इस बात को समझते हैं या हमने समझ लिया है कि परमेश्वर अपने बच्चों को सर्वोत्तम चीजें दे देते हैं या सर्वोत्तम चीजों का इंतजाम करके दे देते हैं, तो भी मनुष्य का झुकाव हमेशा गलत चीज की तरफ रहता है। जीवन का वृक्ष परमेश्वर ने रखा, उन्होंने उस वृक्ष की उपेक्षा कर दी, मृत्यु के वृक्ष को, वृक्ष के फल को खा लिया। इस बात को समझकर अपने बच्चे के स्तर के अनुसार बच्चे को ये बातें समझाना जरूरी है। आज जो बच्चे प्रभु का वचन सुन रहे हैं, मैं उन सब बच्चों को याद दिलाना चाहता हूँ, मेरे प्रिय बेटे, मेरी प्रिय बेटी, दुनिया भर की चीजें जिन जो तुम्हारा ध्यान आकर्षित करती हैं उनमें फंसने से पहले जस्ट एक प्रश्न अपने आप से पूछ लेना, और वो प्रश्न ये है कि ये मुझे जीवन देगा या ये मुझे मृत्यु देगा। एक गैर मसीही व्यक्ति से अनावश्यक मित्रता, अनावश्यक चैट, और उसके बाद वही अनावश्यक चैट जो प्रेम आदि के प्रसंग में बदल जाता है, माँ बाप से छुप छुप के तुम करते हो, तो वो तुमको जीवन की ओर नहीं विनाश की ओर ले जा रहा है। जीवन के वृक्ष का चुनाव करो। आदम और हव्वा की जो चरित्र कथा है उससे हम देखते हैं कि मनुष्य जीवन के वृक्ष का चुन, जीवन के वृक्ष को चुनने के बदले मृत्यु के वृक्ष को अक्सर चुनता है। मेरे प्रिय बच्चों, ऐसा मत करना। कई बार इसका असर हमारे पूरे जीवन पर होता है। तुम खुद जानते हो, ऐसे लोगों को शायद तुमने देखा हो जिनके ऊपर उबलता पानी गिर गया है। उबलते पानी के गिरने के कारण जो जल गए हैं, आजकल आधुनिक औषध शास्त्र उनको बचा तो लाता है, लेकिन बदल में जो अति भयानक दाग पड़ जाता है उसको आप नहीं हटा सकते। इसी तरह से हो सकता है कि अति भयानक मुसीबत में तुम फंस जाओ, उसके बाद तुम्हारे माँ-बाप किसी तरह से तुमको बचा लाएँ, लेकिन उसका असर पूर्ण रूप से समाप्त नहीं होगा। इसको याद रखना। आदम और हव्वा की कहानी के बाद मैंने नूह के बारे में आपको याद दिलाया था कि हम में से कई लोग ऐसे नालायक हैं जो नूह की कहानी अपने बच्चों को सुनाते समय नूह की धार्मिकता के बारे में चर्चा करने के बदले नूह के जीवन में एक जो नग्नता आई थी उसकी चर्चा करते और खी-खी करके हँसते हैं, जबकि प्रभु का वचन यह स्पष्टतया नहीं बताता कि उसने जानबूझकर नशा किया था या अनजाने नशा हुआ था। दोनों ही हो सकता है। हम अपने बच्चों को ये बोल बताना भूल जाते हैं कि हमने अपने बाप का उपहास किया, उसका कितना अति भयानक असर हुआ, और इसलिए अपने बच्चों को हम ये बताना भूल जाते हैं कि दूसरे की नग्नता देखकर हंसने का विषय नहीं है, उपहास का विषय नहीं है। इसके साथ-साथ बच्चों को यह बताना भूल जाते हैं कि बेटा, ऐसे किसी काम में मत फंस जाना जो तुम्हारे जीवन में तुमको नग्न कर दे। पचास बातें हो सकती हैं जो एक व्यक्ति को समाज के सामने नंगा कर दे। आपके बच्चे का क्या मानसिक स्तर है, यह समझकर बच्चे को यह समझाना आपकी जिम्मेदारी है। यहां मैं एक बात फिर से याद दिला दूँ।
जब मैं लोगों से कहता हूँ कि भैया एक डायरी रख लो और सब नोट कर लो, तो अक्सर लोग कहते हैं नहीं नहीं शास्त्री अंकल, वो जब हम बच्चों को कहानी सुनाएँगे तब जो है ये पॉइंट अपने आप आ जाएँगे। ये दुनिया में विनाश का सबसे अच्छा तरीका है। क्या? तैयारी मत करो। मैंने ये कहानी इसके पहले भी सुनाई थी, याद है? मेरी सारी पढ़ाई लिखाई ग्वालियर की है, जहाँ भाई रणजीत प्रभु की सेवा करते हैं। उस समय ग्वालियर का जो सर्वोत्तम स्कूल था, मैं उसमें पढ़ता था, और हमारा जो ए सेक्शन था उसका नाम चलता था खेलकूद में सर्वोत्तम। उसके अलावा साहित्यिक सांस्कृतिक कार्यक्रम में सर्वोत्तम। जब हम नाइन्थ ए में थे, हमने जिस प्रतियोगिता में भी हाथ रखा उसमें हम जीत गए। जब हम टेंथ में थे तब भी हमने जिस प्रतियोगिता में भाग लिया उसमें फर्स्ट आए। बल्कि जैसे ही खबर आती थी या अनाउंसमेंट होता था कि ए सेक्शन के बच्चे भाग ले रहे हैं, तो सबकी नानी मर जाती थी। क्यों? इसलिए कि ए सेक्शन में ना केवल योग्य विद्यार्थी थे, वे लोग जमकर तैयारी भी करते थे। मैं भी उनमें से था। मैं साहित्यिक सांस्कृतिक कार्यक्रमों में बहुत अधिक भाग लेता था। जब हम इलेवेंथ में पहुँचे तो हमारे साथ एक भैया क्लास में आ गए जो तीन चार साल फेल हो चुके थे, इसलिए उम्र में हमसे बहुत बड़े थे। उनका अपना बिजनेस था, इसलिए पैसा भी था, तो अक्सर वो हम विद्यार्थियों को कुछ ना कुछ खिलाते पिलाते रहते थे। इलेवेंथ में जब वार्षिक प्रतियोगिता का समय आया, दिवाली की छुट्टियों में खूब प्रतियोगिताएँ होती थी, तो हम लोग तो नाइन्थ थे, टेंथ थे, दोनों में ही साहित्यिक सांस्कृतिक प्रतियोगिताओं में टॉप आते रहे हैं। तो इलेवेंथ में भी हमने कविता में, तात्कालिक भाषण में, वाद विवाद में, नाटक प्रतियोगिता में, सब में नाम दिया। नाटक का डायरेक्शन मैं कर रहा था, तो भैया आ गए मुझसे बोले, अरे यार जॉनसन, मेरे एक मित्र की एक लौंडिया है, इसको जरा नाटक में एक स्थान दे दो। मैंने कहा कि सुनो भैया, ओम प्रकाश नाम था, ओम प्रकाश भैया, भाई साहब, भाई साहब ये नाटक कर लेगी? हाँ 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 नाटक कर लेगी जॉनसन, तुम बिल्कुल फिक्र मत करो। तो उस लड़की को ले लिया, उसका पार्ट उसको दे दिया, लिख के दे दिया, उससे कहा कि कल याद करके आ जाना। अगले दिन जो है क्लास के बाद हम लोग नाटक की प्रैक्टिस करने लगे, और जब उस लड़की का जो पोर्शन आया तो वो वहाँ खड़े होके, हम वहीं बोल लेंगे, हम वहीं बोल लेंगे। ये कहानी मैं इसके पहले सुना चुका हूँ, और हम में से कई मूर्ख ऐसे हैं जो यही सोचते हैं, हम वहीं बोल लेंगे।
मैं बहुत कुंठित हो गया, फ्रस्ट्रेट हो गया। मैंने ओम प्रकाश भाई साहब से कहा कि भाई साहब इस तरह से काम नहीं चलेगा, नाटक की प्रैक्टिस कर रहे हैं और वो कहती है कि मैं वहीं बोल लूँगी, मैं वहीं बोल लूँगी। तो ओम प्रकाश ने मुझसे कहा कि बोल लेगी यार, तू काहे को फिक्र करता है, उसको यहाँ शर्म आती है, वो बोल लेगी। फाइनली नाटक प्रतियोगिता का दिन आया और बड़े बोल्डली हम लोगों ने अपने नाटक का आरंभ किया। सब लोग दिल थाम के बैठ गए, हैरान हो गए। नाटक जब लगभग आधा हुआ तो इस लड़की का पोर्शन आया और वो आके खंबे के समान स्टेज पे खड़ी हो गई। उसको बोला कि बोल बोल, क्या बोलूं, मुझे नहीं मालूम, शर्म आती है। हम सबका खून सूख गया, हमारे प्राण सूख गए। जिस क्लास ने कभी किसी के सा, सा, सामने सर नहीं झुकाया था, वो इस एक लौंडिया के कारण जो है उस दिन न केवल सर झुकाया, हम सब लोग अपना मुँह छुपाकर स्टेज से ऐसे उतर गए जैसे हम समाज में सबसे बड़े चोर हों। क्यों? तैयारी। जब उस लड़की से तैयारी के लिए बोला तब वो बोली मैं वहाँ बोल लूँगी, और जब वहाँ पहुँचे तो क्या बोले समझ में नहीं आता है। आज जो भाई और बहन प्रभु का वचन सुन रहे हैं और जिनसे मैं बार-बार कह रहा हूँ कि प्रिय भाई प्रिय बहन, जब प्रभु के वचन की चरित्र कथाएँ पढ़ते हैं और उसके अलावा उड़ाऊ पुत्र जैसी काल्पनिक कथाएँ जो कि प्रभु ने एक पाठ देने के लिए हमको समझाया दिया, जो कहानी सुनाई थी, जब इनको पढ़ें तब उन कहानियों को यांत्रिक रूप से पढ़ने के बदले उन कहानियों में जो पाठ है उसको नोट करते जाएँ। तब आप जो कहते हैं हाँ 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 जब मैं बच्चों को वो कहानी सुनाऊँगा तब मैं बोल लूँगा, तो आपकी हालत इस लौंडिया की हालत से भी खराब होगी। क्यों? इस लड़की ने जो नाटक किया उसके कारण हमको एक साल जो है नाटक के में जो फर्स्ट प्राइज था, सेकंड प्राइज था, थर्ड प्राइज था, उससे वंचित होना पड़ा और चोरों के समान मुँह छुपाकर हमको स्टेज से भागना पड़ा और कई दिन तक लोगों की हँसी झेलनी पड़ी। लेकिन आप यदि अपने बच्चे को प्रभु के वचन की जो कथा कहानियाँ हैं, चरित्र कथाएँ और उड़ाऊ पुत्र जैसी जो काल्पनिक कथाएँ हैं, इनमें जो पाठ छुपा हुआ है वो पाठ नहीं सुनाएँगे तो कल को जब आपका बच्चा, जब आपकी बच्ची इन मामलों में गलती करेगा, चुनाव में गलती करेगा, तब वो स्टेज नहीं है, वो वास्तविक जीवन है। स्टेज से आप मुँह छुपा के जा सकते हैं। वास्तविक जीवन में यदि आपके बच्चे को भले और बुरे का ज्ञान नहीं है तो बच्चे का जीवन बर्बाद हो जाएगा। और इस दुनिया में हर जगह भेड़िए घूम रहे हैं जो आपके बच्चे का जीवन बर्बाद करने के लिए तत्पर हैं। प्रभु के वचन की कुछ और कहानियाँ, चरित्र कहानियों के बारे में, और उसके अलावा प्रभु के वचन में पाठ सिखाने के लिए जो कहानियाँ बताई गई हैं, उनके, उनमें जो पाठ हैं, क्विकली मैं आज आपको बताना चाहता हूँ। और मुझे उम्मीद है कि आप में से सभी लोग डायरी लेके बैठे होंगे जिससे कि ये नोट कर लें। इन कहानियों में जो जो पाठ है उन सारे पाठों का विस्तार मैं नहीं बता रहा, लेकिन मैं जो बता रहा हूँ इतना आप नोट कर लें तो कल को जब आप इन कहानियों को प्रभु के वचन से पढ़ेंगे तब आपको अतिरिक्त बातें पवित्र आत्मा देंगे। इसलिए इन बातों को जरा नोट कर लें। उसके बारे में एक चीज मैं बता दूँ, आप में से सभी लोगों ने मिश्री खाई है। मिश्री मावा तो हिंदी में प्रसिद्ध एक स्टेटमेंट है। मिश्री कैसे बनाते हैं? शक्कर को लेके घोल लेते हैं, खूब जम के घोल देते हैं कि पानी में शक्कर घोल के घोल के जितना घुल सकता उतना घोल देते हैं। उसके बाद मिश्री का एक टुकड़ा लेके धागे से बाँध के उसके अंदर डाल देते हैं। उसको बीज कहा जाता है या सीड कहा जाता है। और जैसे ही वो सीड उस शक्कर के, कॉन्सेंट्रेटेड शक्कर के पानी में डाला जाता है, मिश्री का जमना आरंभ हो जाता है। तो जिस तरह से मिश्री के जमने के लिए सीड मदद करता है, उसी तरह से ये पॉइंट आप नोट कर लेंगे तो कल को प्रभु के वचन के इन चरित्र कथाओं में और अन्य कथाओं में जो पाठ है, ये सीड आप रखेंगे तो बाकी आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। प्रभु के वचन में हम आगे बढ़ते हैं तो हनोक की कहानी सुनते हैं। हनोक के बारे में हम सुनते हैं कि प्रभु के साथ उसका चाल चलन इतना अद्भुत था कि प्रभु ने उसको उठा लिया, वो लोप हो गया। जब आप ये कहानी अपने बच्चे को बताएँ, तब उसके साथ साथ अपने बच्चे को ये भी बताएँ कि बेटा, इस संसार में परमेश्वर हमसे उम्मीद करते हैं कि हम ऐसा अद्भुत जीवन बिताएँ कि दूसरे लोग कह सकें कि हाँ, ये आदमी वाकई में परमेश्वर के साथ चलता है। मैं स्वयं ऐसे बहुत सारे विश्वासियों को जानता हूँ जिनका देख, जीवन देखकर लोग कहते हैं कि हाँ, ये व्यक्ति तो परमेश्वर के संपर्क में चलता है, फिरता है।
आगे बढ़ते हैं तो प्रभु के वचन में राहाब की कहानी पढ़ते हैं। राहाब की कहानी जब पढ़ते हैं तो ज्यादातर जो नालायक माँ बाप है उनको सिर्फ एक चीज वहाँ दिखाई देता है, और वो यह है कि वो एक वेश्या थी। एक्चुअली वो एक देवदासी थी। इसके अलावा यदि आपको कुछ नहीं दिखता है तो इसका मतलब है कि आपका दिमाग भ्रष्ट है। आपको यह देखना चाहिए कि वो एक कनानी स्त्री थी जिसने जैसे ही इसराइलियों के बारे में सुना वैसे ही इस बात का मूल्यांकन किया और तुरंत उसको ये बात समझ में आ गई कि इन लोगों का परमेश्वर सच्चा परमेश्वर है और सच्चे परमेश्वर ने कनानियों को यहूदियों के हाथ में दे दिया है, और इसलिए उसने इवन यहूदी जो जासूस थे उन जासूसों को छुपा दिया। उसने जीवन और मरण का रिस्क लेकर जासूसों को छुपा दिया, जो इस बात को बताता है कि हमें किसी व्यक्ति के पेशे के बारे में उस व्यक्ति का अपमान नहीं करना चाहिए, बल्कि उस व्यक्ति को देखकर उस व्यक्ति के विश्वास का आदर करना चाहिए। राहाब की विशेष बात यह है कि कनानी स्त्री होते हुए भी प्रभु यीशु की वंशावली में उस स्त्री ने नाम पा लिया। यह है राहाब की कहानी से एक पाठ जो मैं आपको बता रहा हूं। तमाम तरह के और भी पाठ हैं, लेकिन एक पाठ इस तरह से अपनी डायरी में प्रभु के वचन की जो चरित्र कथाएँ हैं उसमें से जो पाठ है उसको नोट करते चले जाएँ। हम ये भी जानते हैं कि पहली बार जब मूसा ने बारह लोगों को जासूसी के लिए भेजा था, तब जासूसी के लिए जो लोग गए थे उनमें से दस लोगों ने आकर अति भयंकर बलवा किया। वे ये भूल गए कि परमेश्वर ने हमको कनान देने का, कनान हमको मिल जाएगा, ये प्रॉमिस परमेश्वर ने किया है। वे ये भूल गए कि परमेश्वर ने जस्ट लाल सागर को दो में बांट दिया था, जो अपने आप में असंभव बात है। वे ये भूल गए कि मिस्र देश के सारे पहलोठों का परमेश्वर ने संहार कर दिया था। वे ये भूल गए कि दस विपत्तियाँ उन लोगों के ऊपर पड़ी और एक भी विपत्ति मिस्र देश के गोशन में रहने वाले यहूदियों पर नहीं पड़ी। सब कुछ भूल गए। और जैसे ही वो जो बारह जासूस कनान देश में गए थे उनमें से दस ने जब बलवा किया तो सब लोगों ने बलवा किया। परिणाम क्या हुआ? परिणाम यह हुआ कि वे दस जो बारह जो जासूस थे उसमें से सिर्फ दो लोग ज़िंदा बचे, यहोशू और कालेब। बाकी दस जासूस और उसके अलावा जिन इसराइलियों ने परमेश्वर से बलवा किया था, सबको बीस साल और उससे ऊपर के जितने थे, सबको परमेश्वर ने मरुभूमि में ही मरने दिया। बहुत बड़ा पाठ है। अपने बच्चों को ये बात बताएँ, बेटा, बेटी, कभी भी परमेश्वर के विरुद्ध बलवा मत करना। मेरे प्रिय बच्चों, आज तुम लोग जो अपने माँ बाप के साथ बैठकर प्रभु का वचन सुन रहे हो, तुमको मैं डायरेक्टली भी एक बात बताना चाहता हूँ, बेटा, बेटी, प्रभु के वचन के विरुद्ध बलवा मत करना। प्रभु के वचन के विरुद्ध बलवा करना मृत्यु का वृक्ष है, वो तुमको मृत्यु की ओर ले जाएगा। कल को तुम जब स्कूल के हाई क्लास में जाओगे, कॉलेज के हायर क्लास में जाओगे, तो हो सकता है कि बहुत आकर्षक एक लड़की आकर तुमको प्रेम के जाल में फंसाने की कोशिश करे। हो सकता है एक बहुत ही हैंडसम लड़का आकर तुमको प्रेम के जाल में फंसाने की कोशिश करे। उस समय तुम्हारे माँ बाप तुमको बताएँगे कि प्रभु का वचन कहता है कि अविश्वासियों के साथ असामान्य जुए में मत जुतो, तो बलवा मत करना। बलवा करोगे क्या होगा? वो लड़का मिल जाएगा तुमको या वो लड़की मिल जाएगी, लेकिन उन इसराइलियों ने अपने जीवन को खो दिया था ना, उस तरह से तुम भी अपना जीवन खो दोगे, मर नहीं जाओगे, लेकिन परमेश्वर ने तुम्हारे लिए जीवन में जो अनुग्रह रखा है ना बेटा बेटी, उससे तुम वंचित हो जाओगे। और प्रभु का वचन कहता है मनुष्य सारे संसार को प्राप्त कर ले, लेकिन अपने प्राण की हानि उठाए तो उसको क्या फ़ायदा होगा। इसी तरह से प्रभु के वचन से बलवा करके एक अविश्वासी लड़के से या अविश्वासी लड़की से प्रेम करके उससे शादी करोगे तो तुम अपने प्राण की हानि करवाओगे। सभी बच्चे इस बात को ध्यान से सुन लें, माँ बाप इस बात का ध्यान दें। हर चरित्र कथा में पचास पाठ हैं, उनको नोट करते चले जाएँ और अपने बच्चों को बताते चले जाएँ। इसराइली लोग जब मरुभूमि में होकर गुजर रहे थे, तब काफी दिन जब मूसा का पता नहीं चला तो उन लोगों ने हारून से कहा कि हमारे लिए एक मूर्ति बनाओ। परिणाम क्या हुआ? हारून ने एक मूर्ति बनाई, लोगों ने उसकी आराधना की, लेकिन जिन्होंने उसकी आराधना की थी उनमें से काफी सारे लोगों को परमेश्वर ने वहीं उसी जगह मार के ढेर कर दिया, खत्म कर दिया, समाप्त कर दिया।
ये इस बात को बताता है कि किसी भी विश्वासी के जीवन में परमेश्वर का स्थान और किसी को नहीं देना है। परमेश्वर का स्थान अपनी नौकरी को, अपने बिजनेस को या किसी चीज को नहीं देना है। हम में से ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो परमेश्वर को जो स्थान देना चाहिए वो मनुष्य को देते हैं या अपनी नौकरी को देते हैं या अन्य चीजों को देते हैं। ऐसा करेंगे तो याद रखें, हम अपने स्वयं के जीवन का संहार करने की कोशिश कर रहे हैं। यहोशू के बारे में हम पढ़ते हैं यहोशू की पुस्तक में कि यहोशू ने आज्ञा दी, सूर्य अपनी जगह पर खड़े हो जाओ, चंद्रमा तुम अपनी जगह पर रहो, स्थिर हो जाओ, जिससे कि सूर्य के प्रकाश में प्रभु के बच्चे युद्ध कर सके। और परमेश्वर ने ऐसा ही किया। जब हम इस कथा को पढ़ते हैं तब अपने बच्चों को ये बात याद दिलाएं कि बेटा बेटी, इस संसार में ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो हमको असंभव लगती हैं, लेकिन प्रभु का वचन ये पूछता है कि परमेश्वर के लिए कुछ भी असंभव है क्या? ये प्रभु के वचन से ही एक पद मैं आपको बता रहा हूं, परमेश्वर के लिए कुछ भी असंभव है क्या? और इस कारण बेटा बेटी, जीवन में जब तुम संघर्ष करो तब उस संघर्ष को परमेश्वर के हाथ में दे दो। परमेश्वर के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। पूरे कन्विक्शन के साथ अपने बच्चों को ये बताइए। दाऊद के बारे में जब कहानी सुनाते हैं तो हम में से बहुत सारे मूर्ख, नालायक, उल्लू के पट्टे ऐसे माँ-बाप है जिनको दाऊद के जीवन में सिर्फ एक चीज नजर आती है कि उसने बतशीबा के साथ पाप किया, हित्ती ऊरिया की पत्नी के साथ पाप किया। लेकिन मैं याद दिलाना चाहता हूं कि दाऊद के बारे में प्रभु का वचन ये बार-बार कहता है, एक ऐसा मनुष्य जो परमेश्वर के दिल के अनुसार चला, एक ऐसा व्यक्ति जिससे, जो परमेश्वर से जिसका दिल इतना जुड़ गया था कि परमेश्वर ने कहा कि इसराइल का सिंहासन सदा सर्वदा के लिए, शाश्वत काल के लिए मैं तुझे और तेरी संतान को दूं। ये हम भूल जाते हैं। बस एक जीवन में एक गलती की उसको याद रखते हैं। मैंने कई माँ बाप को ये कहते सुना है, मैं अपने बच्चे का नाम दाऊद नहीं रखना चाहता। ऐसा लगता है जैसे वे अपने आप में बहुत परफेक्ट हों। दाऊद के बारे में मैं याद दिलाना चाहता हूं, दाऊद के जीवन का अध्ययन करेंगे तो हम पाएंगे कि उस एक गलती जो उसने की थी उसका उसने हजार बार प्रायश्चित किया और परमेश्वर से वो इतना जुट गया कि दाऊद के बारे में प्रभु का वचन कहता है, एक ऐसा मनुष्य जो परमेश्वर के दिल से जुड़ गया था।
ये क्यों नहीं देखते हम? प्रभु के वचन की चरित्र कथाओं को हम पढ़ते हैं तो हम उसमें सिर्फ गंदा गंदा या मैला ही देखते हैं, जो अच्छा है वो हम में से कई को दिखता नहीं है, हम अंधे हैं और इस कारण हमने अपने बच्चों को भी सही मार्ग निर्देशन नहीं दे पाते हैं। शिमशोन के बारे में जब हम पढ़ते हैं तब अपने बच्चों को बार-बार याद दिलाएँ, शरीर की अभिलाषा, आँखों की अभिलाषा, बेटा जीवन का घमंड, इसमें मत फंसना। शिमशोन का जीवन फाइनली खत्म क्यों हुआ? शरीर की अभिलाषा और आँखों की अभिलाषा के कारण उसने एक गैर मसीही लड़की से प्रेम किया। जीवन का घमंड, उसको इस बात का घमंड था कि कोई मुझे रोक नहीं सकेगा, लेकिन उसका घमंड चूर चूर हो गया। उसको पकड़कर उसकी दोनों आँखें फोड़ दी गई। भले ही वो अपनी मृत्यु में उसने बहुत सारे लोगों का संहार किया हो, लेकिन ये भी कोई इज्जत की मृत्यु है क्या? कोई इज्जतदार मृत्यु है क्या कि आपको दुश्मन पकड़ के ले गया, हाथों पैरों में जंजीर डाल दिया, आँखों को फोड़ दिया और आप चक्की पीस रहे हैं। प्रभु ने दुश्मनों का संहार किया, लेकिन ये कोई ना तो इज्जत का जीवन था, न इज्जतदार मौत थी। अपने बच्चों को बार-बार याद दिलाएँ कि बेटा, चुनाव जो भी चुनोगे उसका असर होगा, बिना असर के कोई चुनाव नहीं होता है। इसलिए चुनाव करो तो ऐसा चुनाव करो जो परमेश्वर के नाम की महिमा करे। अपने बच्चे को वो प्रभु के वचन से वो पद याद दिलाइए, याद करवाइए, तुम जो तुम चाहे खाओ या पियो या जो कुछ करो, वो प्रभु के नाम की महिमा के लिए करो। ये पद बच्चों को तो बचपन से ही याद करवाए देना चाहिए और बार-बार प्रभु के वचन से बच्चों को ये शिक्षा दें। यूसुफ के बारे में बच्चों को बताइए। यूसुफ की कहानी में हमको बच्चों को ये बात याद दिलानी चाहिए कि जिंदगी भर तुम धर्मी रहोगे तो भी तुम्हारे भाई लोग हो सकता है तुमसे ईर्ष्या करें, हो सकता है तुमसे प्रतिस्पर्धा स्पर्धा करें, हो सकता है तुम्हारे विरुद्ध झूठे आरोप लगाएँ, लेकिन बेटा तुम अपने जीवन में विश्वास योग्य रहना। और दूसरी बात बेटा, हो सकता है फाइनली एक ऐसा समय आए जब तुम चाहो तो अपने भाई से या बहन से बदला ले सकते हो। बदला मत लेना, बदला मत लेना बेटा। रोमियो की पत्री में लिखा है बदला लेना मेरा काम है, इसलिए बेटा उसे परमेश्वर के हाथ में छोड़ देना। ये सारी शिक्षाएँ डायरी में नोट करते चले जाइए। दानियल के बारे में जब आप बच्चे को बताते हैं तब बच्चे को ये बताए कि बेटा उस समय जो आईएएस आईएएस अफसर लोग थे, उस जमाने के आईएएस, उनकी ट्रेनिंग के लिए दानियल को चुना गया था। सर्वोत्तम भोजन, सर्वोत्तम रहने का स्थान और सर्वोत्तम शिक्षा दी गई थी। लेकिन दानियल इस बात को समझ गया कि ये गैर यहूदी लोग जो भोजन खाते हैं, इसमें से कई प्रकार के भोजन वस्तु यहूदियों के लिए निषिद्ध है और इसलिए उसने अनुरोध किया कि ये भोजन हमको ना दिया जाए। इसलिए बेटा बेटी, जब तुम कल को उच्च शिक्षा के लिए जाओगे और वहाँ पर लोग तमाम तरह के काम करें, तब यदि ऐसा कोई काम करने को वो तुमसे कहें जो तुम्हारे लिए उचित नहीं है, तो उसमें मत फंसना। मैं 1980 की बात बता रहा हूँ। आज से 43 साल पहले मेरे एक मसीही मित्र जर्नलिज्म के कोर्स के लिए गए मुंबई में। मेरे साथ उनका नियमित पत्र व्यवहार रहता था। एक दिन उस मित्र ने मुझे लेटर लिखा कि आ, आ, बड़े भैया, यहाँ पर शाम को जर्नलिज्म के विद्यार्थी एक साथ कैंटीन में बैठते हैं तो दारू खूब पीते हैं। मैंने अभी तक तो नहीं पिया है, आपका क्या सुझाव है? मैंने तुरंत उसको यह लेटर लिखा, मेरा सुझाव सिर्फ एक है, दानियल की जो चरित्र कथा है उसको पढ़ो और उसके आधार पर तुम ये निर्णय लो कि तुमको क्या करना है। मेरे प्रिय बच्चों, तुमको भी यही मैं बताना चाहता हूं, कल को इस तरह के जो चीजें जो एक विश्वासी को नहीं करनी चाहिए तुम्हारे सामने आएँगी, उसमें मत पड़ना। परमेश्वर ने दानियल को महान बनाया, परमेश्वर तुमको भी महान बनाएँगे। दानियल के साथियों ने उसका खूब उपहास किया होगा कि ये कैसा मूर्ख है, यहाँ एक से एक अच्छा खाना और ये दाल और पानी खा रहा है। लेकिन दानियल ने उसके बारे में कभी अफसोस नहीं किया। ये बात मैं तुम सबको याद दिला दूँ। योना की का जो चरित्र कथा है, योना की जब हम पढ़ते हैं, उस चरित्र कथा को अपने बच्चों को याद दिलाइए प्रिय भाई और बहनों कि देखो बेटा, यदि परमेश्वर ने तुमको बुलाया है और यदि तुमने परमेश्वर की वाणी सुन ली तो उससे रिबेल मत करना, बलवा मत करना। बलवा करोगे तो परमेश्वर देर सबेर तुमको पकड़कर वहीं ले आएँगे। तुमको क्या फायदा होगा परमेश्वर से बलवा करने से?
ये तो हुई चरित्र कथाएँ। दो काल्पनिक कथाएँ जो प्रभु ने आत्मिक पाठ के लिए दिया था, वो भी मैं आपको बताना चाहता हूँ। पहली कथा है उड़ाऊ पुत्र की। उड़ाऊ पुत्र की कथा तो आधुनिक युवा लोगों को बहुत सारी बातें बताती हैं। अपने बच्चों को जब उड़ाऊ पुत्र की कहानी सुनाए, तब उनको याद दिलाएँ कि बेटा माँ बाप के साथ जीवन हो सकता है कठिन हो, लेकिन माँ बाप से बलवा करके तुम मन माना जीवन जियोगे तो असली कठिनाई तो वहाँ पर आएगी। और भी पचास पाठ हैं उसके अंदर। जो खोई हुई भेड़ है, उसकी कहानी सुनाए तो अपने बच्चों को बार बार याद दिलाएँ कि जो तुमको मार्ग निर्देशन देता है, चाहे गडरिया हो या तुम्हारे माँ बाप हो, उसके विरुद्ध मत जाना बेटा। मेरे परिवार में मैं अपने दो बच्चों को जो मैंने पाले, उनके लिए सबसे प्यारी कहानी थी ये खोई हुई भेड़ की कहानी। और मेरी बेटी, बेटे के अभी कोई बच्चे नहीं है, बेटी की एक बेटी है, बेटी उसको कहानी सुनाती है और कभी कभी वीडियो पर मुझसे कहती है कि डैड आप जरा कहानी सुनाइए। तो हमने तो उस छोटी, वो जो भेड़ उसको एक नाम भी दे रखा है, उसको हम छोटू कहते हैं। छोटू शरारती भेड़ है। और छोटू ने क्या किया? मेरा अनुमान है कि मैंने अपने बच्चों को ये कहानी, खोई भेड़ की कहानी 300-400 बार सुनाई होगी। और मेरी बेटी के बारे में अभी उसकी बच्ची पाँच साल की नहीं हुई है, इसलिए उसने कम से कम पचास सौ बार कहानी सुनाई होगी। उस कहानी में इतने पाठ हैं कि हम अपने बच्चों को ये कहानियाँ सुनाना ना भूलें। मुझे उम्मीद है कि कम से कम कुछ लोगों ने ये पाठ डायरी में नोट कर लिए होंगे, जिससे कि जब वो मिश्री बनाते हैं तब उसमें जो सीड डाला जाता है, जिस पर मिश्री एकदम से जम जाती है, उसी तरह से प्रभु के वचन के पाठ आप जल्दी समझ सकें। इन बातों को समझने के लिए, आगे बढ़ने के लिए प्रभु मदद करें। इसके साथ साथ प्रभु के वचन से जो चरित्र कथाएँ हैं, ये चरित्र कथाएँ या इनके द्वारा बच्चों को प्रभु के वचन की शिक्षा किस तरह से देनी है, यह विषय समाप्त होता है। अगले हफ़्ते हम एक नया विषय लेकर आपके सामने हाजिर होंगे। प्रभु के नाम की स्तुति हो, प्रभु के नाम की महिमा हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं।
उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस video के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया video पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।